इस वीडियो में मैं आपकी लिए लेके आई हूँ कुछ ऐसे टूल्स जिन्हें आप घर में आसानी से बना सकते हैं और उससे अपने रंगोली बनाने के प्रोसेस को और भी जादा इजी कर सकते हैं तो चलो पहले टूल की बात कर लेते हैं इसके लिए मैंने यूज किया है पानी की छोटी बाटल आप कोई भी छोटी बाटल यूज कर सकते हैं फिर आपको अपने बेकार पिन को यूज करना है आपको उसकी टिप निकाल लेनी है और फिर अगर बत्ती की हिल्प से हमें बाटल के धकन पे होल करना है hole इतना बड़ा करना है कि हमारी pen की tip जो है उसमें जाके अटक जाए जैसा वीडियो में है सेम वैसा ही करना है तो इस तरह से ये रंगोली pen ready हो जाएगा इससे आप अपने according कोई भी design बना सकते हैं रंगोली के लिए एक tip है आप जो भी color लेंगे उसे छनी से छान लेजेगा पहले जिससे ये tip में फसेगी नहीं और रंगोली भी अच्छे से निकलेगी इसके जगे आप glue की bottle भी यूज़ कर सकते हैं उसके tip में जो hole है आप उसे थोड़ा सा बढ़ा कर लेना और आपका काम हो जाएगा तो चलो दूसरी trick की बात करते हैं इसके लिए मैंने दो paper cup लिये हैं और उसके पीछे side के portion को मैंने हटा दिया है और एक knit का कपड़ा ले लिया है मैंने यहाँ पर दुपटे का कपड़ा लिया है आपके पास जो भी available हो आप वो ले सकते हैं एक cup पर हमें ये knit का कपड़ा फसाना है फिर उसके उपर से हमें दूसरे cup को लगा देना है इससे हमारा रंगोली strainer बन जाएगा इससे आप रंगोली में बड़ी जगह को fill कर सकते हैं अगर आपको और भी tools देखने हैं जो की handmade होंगे तो आप उसके लिए मेरे channel की playlist रंगोली designs जरूर देखना उसमें कई सारे videos मिल जाएंगे आपको जो आपको काफी help करेंगे रंगोली बनाने में फिर यहाँ पर मैंने एक और bottle ली है और सेम अगरबत्ती की help से मैंने इसमें चार hole कर दिये हैं नीचे side कभी कभी रंगोली बनाने में हमें चार line या तीन line एक साथ खीशने की जरूरत होती है तो इसकी help से हम उसे बना सकते हैं बांकी के tools के लिए playlist जरूर देखना ओके लिंक्स मैं आपको description box में देदूंगी प्लिस दो लाक शेर और सबस्क्राइब तो मैं चैनल इल से इर मैं नेस्ट वीडियो तिल देन बबाई है पी दिवाली